दोस्तों भारत शिक्षा के शित्र में तेजी से बढ़ता हुआ देश है भारत में पिछले कुछ वर्षों में शिक्षा का महत्त बहुत ही बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और इसमें कोई दोमत नहीं कि हर कोई शिक्षित होना चाहता है शिक्षा के इस दौर में जब हमें आगे बढ़ने की बात होती है तो कई बार मुस्किलों का सामना करना पड़ता है जब हमें financial help की जरूरत होती है हर माता-पिता या हर गार्जिन इतने शक्षम नहीं होते कि वह हमें help कर पाएं हमारी शिक्षा के जरूरतों के हिसाब से तो दोस्तो इसी विसेप को लेकर ध्यान में रखके इस बार मैं वीडियो लेकर आया हूँ आपके पास education loan की education loan एक ऐसा loan है जिसके मदद से जिसके help से हम चाहें तो अपने शिक्षा को उचायों तक लेकर जा सकते हैं इनी के खास tips को लेकर मैं आया हूँ इसमें मैं different bank की detail तो नहीं दूंगा दोस्तो पिक्चर में बहुत सारे bank की detail तो आ रही है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर education loan कैसे लेते हैं दोस्तों सिक्षा के भारत में सिक्षा विवस्था को देखते हुए चार तरह के education loan होते हैं एक होता है under graduate education loan वैसे विद्यार थी जो अपनी higher secondary की सिक्षा पूरा कर चुके हैं यानि plus two की सिक्षा पूरी कर चुके हैं और आगे की पढ़ाई graduation के लिए करना चाहते हैं तो वो लोन ले सकते हैं दूसरा लोन होता है graduate education loan graduate चात्र या चात्रा या students इसका फाइदा ले सकते हैं वह अपनी उच्छ सिक्षा के लिए education loan ले सकते हैं तीसरे प्रकार का लोन होता है Career Education Loan Career Education Loan एक ऐसा प्रकार का Loan है जिसमें विद्यार्थी वो विद्यार्थी ले सकते हैं या या वो स्टूडेंट ले सकते हैं जो देश के किसी भी टेकनिकल स्कूल या संस्थानों में उनकी रुची है और वहां पढ़ाई करना चाहते हैं जैसे Engineering की पढ़ाई करना चाहते हैं या आप Medical की पढ़ाई करना चाहते हैं तो इन बड़े संस्थानों में पढ़ाई के लिए आपको Education Loan मिल जाता है चौते प्रकार का Education Loan होता है जिसमें अभिवावकों को मिलता है या गार्जियन को लोन मिलता है वैसे अभिवावक या गार्जियन या सगे संबंधी जो अपने बच्चे या अपने परिवार के सदस्यों को पढ़ाने में सक्षम नहीं है लेकिन वो आगे की पढ़ाई कराना चाहते हैं और पढ़ाई संबंधी अन्य चीजों के खर्चे भी नहीं उठा पा रहे हैं वो लोग इस लोन के लिए अपलाई कर सकते हैं तो दोस्तो इस लोन की अप्लिकेशन के लिए कई महतुपूर्ण बातों का ध्यान रखना पड़ता है जैसे की विकल्ब कौन सा चुने, किस बैंक के पास जाएं किन बातों का ध्यान रखें, कब मिल सकते हैं हमें लोन किस प्रकार मिल सकता है और आवे दिन किस प्रकार करें तो इन ही बातों की मैं संशिप्ट में हाचाचा करना चाह रहा हूँ तो दोस्तों सबसे पहले आपको बताओं किन बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए दोस्तों आपको हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब भी आप लोन लेना चाहते हैं तो लोन लेने से पहले योजना बना ले कि आप ये loan कितने वर्षों के लिए लेना चाहते हैं और कितना amount लेना चाहते हैं यानि कि कितनी पढ़ाई के लिए कितने loan की आपको ज़रूत पड़ेगी इसके अलाबा आप यह भी पहले ही तैय कर लें different websites पे जाए different bank के detail को check करें education loan की कहां क्या interest में और किस प्रकार से loan मिल रहा है अलाग कि picture में मैंने यहां बहुत सारे bank के detail दिखाई है मैं किसी भी bank को promote नहीं कर रहा हूँ यह just symbolic photographs है आप अपनी इक्षानों सार कोई भी bank choose कर सकते हैं तो अपनी इक्षानों सार different bank को search करें वहां से जो कुछ भी जो होती है सरकारी योजना के लाव पाने युग्य हो जाती है तो इन बातों का ध्यान रखे loan लेने से पहले loan आखिर आपको मिल किस प्रकार से सकता है तो इसके लिए दोस्तों ध्यान रखना पड़ेगा education loan लेने के लिए आपके उम्र 16 से 35 वर्स के बीच की होनी चाहिए हला कि कुछ exception cases है उसके लिए मैं अलग वीडियो में आपसे discussion करूँगा लेकिन मूलता यही education loan की का नियम है देश के किसी भी bank में loan पाने के लिए भारत का निवासी होना जरूरी है देश का निवासी होना जरूरी है आप तभी भारत के किसी भी bank से loan ले सकते हैं यह loan आप किसी भी प्रकायर के प्रमुक college या professional course कराने वाले college या university के लिए ले सकते हैं जैसे IIT, IAM, MS, AIMS आदी जैसे बड़े बड़े सनस्थानों के लिए तो बहुत ही आसानी से education loan मिल जाता है इसी तरीके से आप loan जब आप लेना चाहते हैं आवेदन करना चाहते हैं तो आपको loan आवेदन करते समय एक loan के सह आवेदा क्यानी co-applicant की जरूत परती है उनकी भी आप पहले से ही discussion कर लें कि आपके से अपने co-applicant ट्रक नचाहते हैं या माता-पिता हो सकते हैं या आभिवावक हो सकते हैं वह व्यक्ति जो आपके loan की security के रूप में आपका education loan sign करेंगे तो ये दोस्तों ध्यान रखने की बात है इसके अलावा आवेदन कैसे करें आवेदन करने का सबसे सही तरीका ये है कि सबसे पहले जैसा मैंने बताया different website पे पैसवजार.com पे भी अबलेबल है और इसके अलावा different website पे Google का जमाना है आप Google कीजिए search engine, different search engine में use कीजिए और अपनी पसंद के bank को search कीजिए bank को search करने के बाद जिस किसी भी bank में आप आवेदन करना चाहते हैं वहाँ आवेदन करने के लिए आप अपने form online भी अबलेबल है इसके अलावा bank विजिट के थू भी हो जाता है form submit करें ध्यान डखे इससे में जो education loan के लिए जब form submit करेंगे तो अलग-अलग education loan के लिए अलग तरह के document आपको submit करने पड़ेंगे उच्छा के लिए education loan के लिए आवेदन के लिए 10 वी और 12 की mark seat की जरुवत पड़ती है यानि कि 10th और 12th के mark seat की जरुवत पड़ती है अगर आप graduation या उसके उपर की course में जाना चाहते हैं अगर आप post graduation का course करने चाहते हैं और उसके लिए education loan लेना चाहते हैं तो आपको apply करते समय ग्राजवेशन की certificate की copy जमा करानी पड़ती है यह certificate bank में जमा हो जाती है तस्तावेश जो भी होंगे जो भी certificates होंगे वो verification के समय original certificate लेके आपको bank में जाना पड़ता है आप जिस किसी भी संस्थान में या university में या college में admission लेना चाहते हैं लेने की योजना बना रहे हैं वहां का admission letter आपको submit करना होता है जिहां दोस्तों यह अर्धिक्रित होना चाहिए कि आप already select हो चुके हैं इस university college में तो उसके according वो document आपको submit करने होते हैं कि हाँ इस university के लिए particular university के लिए आप select हो चुके हैं इसके अलावा कुछ अन्य जरूरी document भी होते हैं जो course की detail submit करते हुए देनी पड़ती है जैसे कि address proof आपको देना पड़ता है जैसे कि आपको अपना अपनी पहचान पत्र देनी होती पहचान पत्र दोस्तों आप जानते हैं जैसा कि banking detail में जो पहचान पत्र लगते हैं उसी basic information है जो कि आपको पता ही है दोस्तों तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने just basic information लेका हैं आपके पास bank के थुरू आप कैसे education loan ले सकते हैं और अपने शिक्षा पूरी कर सकते हैं तो अगर आप किसी खास bank के loan की प्रक्रिया को अगर जानना चाहते तो आप में ये comment section में अगातार वीडियो जब तक कि मैं आपके लिए आपगला वीडियो लेकर हूँ तब के लिए आपको नमस्कार